जय हिंद एवरीवन, Daksham Military School में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जो आपकी बच्चा भर्ती होती है उसके बारे में। जैसा कि आपको बताया गया है कि लगभग 18 सेंटर पे ये भर्ती आती है। तो रिसेंटली ये भर्ती 1 से 4 नवंबर को मेरठ के अंदर आरवीसी सेंटर में कंक्लूड हुई है। तो कुछ बच्चों का इंटरव्यू हमने लास्ट आपको डाल दिया था, लेकिन आपकी डिमांड पे कुछ क्वेरीज बच्चों की आ रही थी। तो एक हमारा ये बच्चा है हर्ष शर्मा, तो ये बच्चा भी क्वालिफाई हुआ है under the age 14 age category में ये बच्चा क्वालिफाई हुआ है। तो अभी ये बच्चा भी आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करेगा। तो सबसे पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा हर्ष को। कॉन्ग्रेचुलेशन हर्ष। हर्ष जो बच्चा है काफ़ी समय से हमारे कोच साहब हैं तेवतिया जी, अमित तेवतिया जी, इनके अंडर में गाइडेंस ले रहा है। गौरव मलिक जी हैं, तो ये दोनों कोच इस बच्चे को तैयार करने में लगे हुए हैं। हर्ष सर के गांव का ही छात्र है, सैनी गांव से बिलोंग करता है तथा सैनी पब्लिक स्कूल का स्टूडेंट रहा है। तो सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि हर्ष थोड़ा सा अपना ब्रीफ इंट्रोडक्शन आप लोगों को दे।
सभी को जय हिंद। मेरा नाम हर्ष शर्मा है, मैं सैनी गांव का रहने वाला हूँ। मैं सैनी पब्लिक स्कूल में पढ़ता हूँ।
तो जैसा कि बच्चे ने आपको बताया कि ये सैनी गांव का ही निवासी है, हमारे कोच साहब का ही गांव है वो। तो अभी मैं जानना चाहूँगा हर्ष ने किस तरीके से अपनी तैयारी करी, तो थोड़ा हर्ष उसके बारे में बताओ, कैसे आपने प्रैक्टिस करी इवेंट्स के बारे में और अपना जो आपका क्वालिफाइंग राउंड हुआ था उसके बारे में कैसे तैयारी की।
सुबह के टाइम में अमित भैया के पास जाता था, वो बताते थे सारे गेम नू ऐसे ऐसे, भैया ने बताई भर्ती कि भर्ती आ रही है, तैयारी कर लो। उन्होंने पहले वो तीन सौ मीटर की तैयारी करवाई, सब एक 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 इवेंट बताए। शाम के टाइम में गौरव भैया के पास जाता था, उन्होंने भी करवाई, उन्होंने आठ सौ मीटर की तैयारी भी करवाई और तीन सौ की भी।
इस बच्चे की सफलता में इसके दोनों कोच का योगदान रहा है। एक तो हमारे जो तेवतिया जी हैं, दूसरे जो गौरव सर हैं, तो दोनों ने इसकी हेल्प करी है बच्चे ने। तो अभी मैं हर्ष आपसे जानना चाहूँगा बेटे कि जब आप फर्स्ट डे वहाँ पर गए थे तो क्या-क्या इवेंट आपके हुए थे, कैसा रहा? तो जो हमारे दर्शक हैं, जो बच्चे इस वीडियो को आपकी देख रहे होंगे, तो आने जैसे कि अभी दिसंबर में भर्ती आने वाली है रुड़की के अंदर, दिसंबर के लास्ट में है। एक जानकारी मैं आप लोगों को और दे दूं कि ये जो 8 से 14 साल की भर्तियाँ आती हैं, इसमें ऐसा आवश्यक नहीं होता कि बच्चे को गेम ऑलरेडी कोई आता हो। जैसे कि मेरठ में अभी हॉर्स राइडिंग की थी, घुड़सवारी की, एक्वेस्ट्रियन उसको बोलते हैं, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको वो घुड़सवारी पहले से आती हो। घुड़सवारी आती थी यार आपको?
नहीं।
पहली बार की है वहाँ पर जाकर।
हाँ जी।
तो देखिए जैसा कि ये बच्चा बता रहा है, पहली बार इसने हॉर्स राइडिंग की थी। तो इसी तरीके से जो भी इवेंट जैसे कि रुड़की में आने वाली है, वहाँ पर एथलेटिक्स है और तलवारबाजी का इवेंट है, रोइंग है और दूसरा एक जिम्नास्टिक का, 4 इवेंट की भर्ती आनी है जिसमें काफ़ी वैकेंसीज़ हैं। तो उसके बारे में अभी हम बच्चे जान लेते हैं कि इसका यहाँ का अपना एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या-क्या चीज़ें इसने तैयार करी, और वो अभी आप हमें ना वहाँ का आरवीसी का अपना एक्सपीरियंस बताइएगा।
फर्स्ट फर्स्ट डे उन्होंने पहले डॉक्यूमेंट्स सब वेरीफाई करवाए और 300 मीटर रेस लगवाई, उसमें क्वालिफायर करा, फिर डॉक्यूमेंट्स सबके चेक किए, फिर छोड़ दिया।
ठीक है, नेक्स्ट डे क्या हुआ फिर?
नेक्स्ट डे हमें बुलाया गया, सब एक इवेंट करवाए गए, जैसे कि ब्रॉड जंप, मेडिसिन बॉल और जी एक हाई जंप था।
काफ़ी मतलब सात आठ इवेंट होते हैं, तो उन इवेंट्स के बारे में तुम पहले से जानते थे?
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी, भैया ने बताया था।
अच्छा, वो सबने तैयार कराए थे वो ग्राउंड में?
हाँ जी।
क्वालिफाइंग वगैरह बताए होंगे, कितना टाइम किसके लिए चाहिए, सब चीज़ें बता रखी थी पहले से।
हाँ जी।
चलिए, तो उससे काफ़ी मदद मिली आपको, है ना?
Yes sir.
हर साहब अब आप बताएं कि थर्ड डे आपका क्या हुआ, क्या क्या टेस्ट कराए आरवीसी सेंटर मेरठ में?
फर्स्ट डे हमें बुलाया गया छः बजे, तो वो थर्ड डे बुलाया गया हमें छः बजे और पहले पहले बैठा दिए गए। फिर फर्स्ट टेस्ट हुआ आइस का, फिर तीत तीत का, फिर कानों का सब टेस्ट हुए। फिर दूसरे राउंड में दूसरे बार में बुलाया गया, वहाँ से हाथों की स्ट्रेचिंग करवाई गई, पैर से हाथ मिलवाए गए, सब कुछ सब कुछ चेक किए गए ऐसे।
तो अभी आरवीसी की तरफ से जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं, लगभग नाइनटीन उन्नीस सीट हैं और दो खिलाड़ियों की टोटल इक्कीस सीट हैं। तो जिसमें से तीन बच्चों का इंटरव्यू हम पहले डाल चुके हैं जो क्वालिफाई हुए हैं। एक बच्चा हमारा ये हर्ष है। तो आपको बता दें कि इनके जो इवेंट्स हैं अभी इनका फाइनल मेरिट नहीं लगी है। इन बच्चों को क्या है कि कॉल किए जा रहे हैं जो मेडिकली अनफिट है। तुम्हारे पास कोई कॉल आया आरवीसी से अभी? तो ये बच्चा मेडिकली फिट है इसलिए कोई कॉल इसके पास नहीं आया है। तो जो बच्चे मेडिकली अनफिट हैं तो उनके रिजेक्शन का या तो कॉल आ रहा है, या अगर उनको इम्प्रूवमेंट हो सकता है तो उनको एमएच के लिए रेफ़र किया जा रहा है। चालीस से पैंतालीस दिन का समय उन बच्चों को दिया जा रहा है। तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन बच्चों का रहा। जैसा कि आपको बताया गया टोटल उन्नीस सीट थी, जिसमें से तीन चार बच्चे हमारी एकेडमी से हेल्प लेके सेलेक्ट हुए हैं। तो अभी बताया जा रहा है जैसा कि आपको बार बार कि अभी दिसंबर में आपकी एक भर्ती आने वाली है और ये भर्तियाँ आपकी हर दो महीने में आती रहती हैं। और आपको मैं एक जानकारी और दे दूं कि हमारे यहाँ Daksham Military School में इन भर्तियों के साथ साथ सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, नवोदय तथा इलेवंथ के साथ एनडीए फाउंडेशन वगैरह की तैयारी कराई जाती है। हॉस्टल बैचेज अवेलेबल हैं, स्कूल भी हमारा अपना है, स्कूल के साथ साथ हम ये तैयारी कराते हैं। तो जो बच्चा इनकी एग्ज़ाम्स की तैयारी करना चाह रहा है और स्कूल की अगर उसको प्रॉब्लम आ रही है तो स्कूल भी हमारे साथ में रह के हॉस्टल वगैरह की सब फैसिलिटीज़ हमारे यहाँ पे प्रॉपर हैं, तो आप हमारी अकेडमी विजिट कर सकते हैं और अगर आप ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस भी हमारे यहाँ पर अवेलेबल हैं। अभी जैसे कल ही सैनिक स्कूल के फॉर्म आए हुए हैं जो क्लास सिक्स और नाइन्थ में बच्चे अप्लाई करना चाह रहे हैं। क्लास कोई भी हो, आपका एज क्राइटेरिया वहाँ पर मैटर करता है, तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए जो डिस्क्रिप्शन पे आपको हमारे नंबर शो हो रहे होंगे या डिस्क्रिप्शन में हमारा एक व्हाट्सअप ग्रुप पड़ा होगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और कोशिश करें कि ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि जो बच्चे इस तरह के एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, देखिए बड़ा फिजिकल एग्ज़ाम होता है, लगभग साढ़े चार हज़ार बच्चे आए थे, जिसमें से फाइनली उन्नीस बच्चे लिए जाने हैं। तो बड़ा ही टफ कंपटीशन होता है, ऑल ओवर इंडिया से बच्चे आते हैं, लेकिन प्रॉपर जानकारी ना होने की वजह से उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है, या तो डॉक्यूमेंटेशन में वो रिजेक्ट हो जाते हैं या इवेंट वगैरह की जानकारी ना होने की वजह से वो बाहर निकल जाते हैं। तो बेहतर है आप उनको पहले से ही अवेयर करें। अगर आपका बच्चा है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसको ये वीडियो ज़रूर पहुँचाएँ, अदरवाइज़ जो आपके जानकार हैं उनको ये वीडियो ज़रूर पहुँचाएँ। आपको एक चीज़ मैं जानकारी और दे दूँ कि अगर आपके बच्चे का सिलेक्शन इन भर्तियों के अंदर हो जाता है, आठ से चौदह साल की जो भर्तियाँ होती हैं, तो वहाँ पर रहना, खाना, पढ़ाई सब आर्मी के अंडर चलता है और आर्मी ही कराती है। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.
चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर, कमेंट करें। कोर्स स्टार्ट करने तथा निश्चित सफलता के लिए दक्षम ऑफिसर्स एकेडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड करें।